प्रिय विद्यार्थियों, पिछले व्याख्यान में हमने एकांकी के बारे में चर्चा प्रारंभ की थी और एकांकी के तत्व कौन से होते हैं वहाँ तक हमने जानकारी ले ली थी। इससे पहले हमने परिभाषा और स्वरूप के बारे में जानकारी ली थी। आज हम एकांकी के भेदों के बारे में चर्चा करेंगे और यदि संभव हुआ तो नाटक और एकांकी में अंतर की चर्चा भी हम करेंगे। तो नाटकों एकांकी के जब हम तत्वों के बारे में चर्चा कर रहे थे तो हमने देखा था कि कुल मिलाकर के नौ दस जो है एकांकी के तत्व विभिन्न विद्वानों द्वारा लिए गए हैं और हमने उनको संकलन करके जो सबसे महत्वपूर्ण तत्व हो सकते हैं उनको ध्यान में यहाँ लाने की कोशिश की थी। उसी तरह से आज हम एकांकी के जो भेद हैं उस पर भी चर्चा करते हैं तो ये पाते हैं कि विद्वानों ने निश्चित रूप से एकांकी पर चर्चा करते हुए, एकांकी पर विचार करते हुए इसके बारे में जब सोचा तो अपने अनुसार, अपने विचारों के अनुसार, अपनी समझ के अनुसार उन्होंने बहुत से प्रकार की एकांकियाँ पाई या एकांकियों में भेद पाए, अंतर पाया और उसके आधार पर उन्होंने एकांकियों का भेद करने की प्रक्रिया को अपने भीतर से बाहर किया। तो उनका जो विचार था, उनका जो दृष्टिकोण था, उस विचार और दृष्टिकोण के आधार पर उन्होंने एकांकियों के भेद किए। तो अब ये सवाल उठता है कि हम उन भेदों में से कौन से भेद लेकर के चलें। अपने मूलतः दो प्रकार के जो भेद किए गए हैं, दो प्रकार से, दो प्रकार के आधार लेते हुए जो भेद किए गए हैं उन पर ही चर्चा करेंगे। पहला आधार जो हम लेकर के चलते हैं वो है विषय, अर्थात विषय के आधार पर एकांकियों में भेद या एकांकियों के प्रकार की जो एकांकियों में विषय लिया गया है उस विषय के आधार पर हम एकांकियों के कितने प्रकार कर सकते हैं। दूसरा जो एकांकियों के भेद का आधार हम लेंगे वो होगा रचना पद्धति, कि किस रचना पद्धति का उपयोग करते हुए इन एकांकियों का अंतर किया गया है, इन एकांकियों में भेद किया गया है, इन एकांकियों के प्रकार हमारे सामने रखे गए हैं। तो सबसे पहले हम लेते हैं एकांकियों का जो विषय के आधार पर भेद किया गया है उसके, उसको हम लेते हैं। तो पहला जो भेद हमारे सामने निकल कर के आता है वो है सामाजिक।
एकांकियाँ। दूसरा जो भेद निकल के आता है वो है राजनीतिक एकांकी। तीसरा जो भेद निकल के आता है वो ऐतिहासिक एकांकी। चौथा जो भेद निकल के आता है वो है चारित्रिक एकांकी। पांचवा जो भेद निकल के आता है वो है व्यंग्यात्मक एकांकी। छठा जो भेद निकल के आता है वो है समस्यामूलक एकांकी। सातवां है हास्य एकांकी और आठवां हम ले सकते हैं विचार प्रधान एकांकी। इसी तरह से और भी बहुत सी प्रकार की एकांकियाँ इसमें ली जा सकती है, लेकिन हम उनको अलग करेंगे तो वो पूरी तरह स्पष्ट भी नहीं हो पाएगी और एक दूसरे के अंदर घुसती हुई प्रतीत होगी। इन आठ दस प्रकार का जो एकांकियों का भेद विषय के आधार पर हम यहाँ विद्वानों ने यहाँ जो किया है, वो लगभग सभी प्रकार की एकांकियों को अपने भीतर समाहित कर लेता है। हम जानते हैं कि एकांकियों में सामाजिक विषय उठाए जाते हैं, राजनीतिक विषय उठाए जाते हैं, ऐतिहासिक विषय जो है वो लिया जाता है या उनकी पृष्ठभूमि ऐतिहासिक होती है। इसी प्रकार से चरित्र का निर्माण करने में या चरित्र को दर्शाने वाली एकांकियाँ भी लिखी गई हैं। तो और कई बार सीधी सीधी बात न कह करके व्यंग्य के रूप में बात कही जाती है। इसी तरह से समाज में विविध समस्याएँ आती है, उन समस्याओं में जो महत्वपूर्ण समस्याएँ हैं उनको विषय बना करके भी एकांकियाँ लिखी जाती है। और विचार प्रधान एकांकियाँ भी होती है और हास्य प्रधान एकांकियाँ भी होती है। तो इन सभी प्रकार की एकांकियों को हम देखेंगे। सबसे पहला है सामाजिक एका, एकांकियाँ। निश्चित रूप से साहित्य का कोई भी विषय समाज से अछूता नहीं है और हम उसको साम, सामाजिक एकांकी इसलिए कहते हैं कि उन समस्याओं में से किसी एक समस्या को लेकर के या एक से अधिक समस्याओं को लेकर के या उस समय सामाजिक जो विसंगतियां हैं हमारे सामने, उन विसंगतियों को या समाज के किसी परिप्रेक्ष्य को लेकर के हमारे सामने जो एकांकियां आती है उन्हें सामाजिक एकांकी का नाम दिया जाता है। अर्थात उस समय के, तात्कालिक समय के समाज की जो गतिविधियां चल रही है उन गतिविधियों को छूते हुए, ये नहीं कि उसमें खाली समस्या ही हो, उसमें किसी आदर्श को लिया जा सकता है, उसमें किसी आ, समस्या को भी लिया जा सकता है, उसमें किसी विशेष स्थिति को लिया जा सकता है। तो इस प्रकार की एकांकियाँ सामाजिक एकांकियाँ कहलाती है और ऐसी बहुत सी एकांकियाँ लिखी गई है।
दूसरी प्रकार की होती है राजनीतिक एकांकियाँ। ऐसी राजनीति, ऐसी एकांकियों में जो एकांकी होती है उसकी पृष्ठभूमि राजनीतिक होती है। जो विषय लिया जाता है, जो मुद्दा लिया जाता है, वो राजनीति को छूता हुआ होता है। राजनीतिक परिस्थितियाँ हो सकती है उस समय की कैसी है, क्या है, या राजनीति का प्रभाव हो सकता है, या राजनीति की कमजोरियाँ हो सकती है, राजनीति में बिगाड़ आए हुए हैं वो हो सकते हैं, राजनीति में यदि उच्च शिखर को कहीं छुआ है तो वो भी हो सकती है। तो इस तरह से जो राजनीतिक विषय होते हैं उनको लेते हुए या उस पृष्ठभूमि पर जो एकांकियाँ लिखी जाती है वो राजनीतिक एकांकियाँ कहलाती है। फिर आते हैं ऐतिहासिक एकांकी। ऐसी एकांकियों में विषय जो लिया जाता है वो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि से हमारे सामने लाया जाता है। जो पूर्व में हमारे इतिहास में जो घटनाएँ घटित हो चुकी है उन घटनाओं के आधार पर या उन महापुरुषों को आधार मानते हुए, उनकी जीवनी को आधार मानते हुए, उनके व्यवहार को आधार मानते हुए, उनकी सफलताओं को देखते हुए, उनकी असफलताओं के कारणों को देखते हुए, इस तरह से इतिहास से जुड़े हुए जो बिंदु हैं वो बिंदु तात्कालिक समाज में अर्थात तो वर्तमान समाज में जिसमें कि एकांकियां लिखी जा रही है उसको छूते हुए जो एकांकियां लिखी गई वो ऐतिहासिक एकांकियां कहलाती है। ये एकांकियां वर्तमान समाज को प्राचीन समाज से जोड़ करके और वर्तमान समाज को आगे की तरफ ले जाने की कोशिश करती हुई दिखाई देती है। और पुरानी जो हमारी संस्कृति रही है, हमारा जो समाज रहा है, उसमें जो कमियां रह गई है उनसे हम बचें, ये भी हमको बताती है। फिर आते हैं चौथे प्रकार की एकांकियों में, वो है चारित्रिक एकांकियां। ऐसी एकांकियां चरित्र प्रधान एकांकियां होती है। इन एकांकियों में कोई विशेष पात्र होता है और उसका चरित्र लिया जाता है, उसके चरित्र को प्रकाशित किया जाता है और प्रकाशित इस तरह से किया जाता है कि उसकी अच्छाइयों को खूब अच्छी तरह से दिखाया जाता है, सामने लाया जाता है। या मान लीजिए किसी बुरे चरित्र से भी कोई शिक्षा लेनी है कि हमको बुराई नहीं करनी है, तो उसकी बुराइयों को उभार करके उनसे बचने की तरफ ले जाने की कोशिश इन एकांकियों में दिखाई देती है। तो जहाँ चरित्र के आधार, चरित्र को आधार मानते हुए जो एकांकियाँ लिखी गई वो एकांकियाँ चारित्रिक एकांकियाँ कहलाई। फिर है व्यंग्यात्मक एकांकियाँ।
कई बार कुछ विषय ऐसे होते हैं जो यदि हम सीधे तरीके से साहित्य में लाएं या एकांकी में लाते हैं तो वो शायद प्रभाव नहीं छोड़ पाते या उतना प्रभाव नहीं छोड़ पाते जितना कि ये व्यंग्य के रूप में जब बात आती है या एक तीखेपन के साथ जब बात कही जाती है तो वो प्रभाव डालती है, वैसा प्रभाव सामान्यतः नहीं होता। तो ऐसी एकांकियां जिनमें किसी भी घटनाक्रम को, किसी भी बात को, किसी भी व्यवहार को, किसी भी विषय को व्यंजना के साथ प्रकट किया जाता है और एक व्यंग्य पैदा होता है, तो वहाँ वो एकांकी व्यंग्य प्रधान एकांकी कहलाती है। अब एक और हमारे यहाँ भेद आया एकांकी का, हास्य प्रधान एकांकियाँ। तो आपके मस्तिष्क में एक चीज़ और आती होगी कि फिर व्यंग्य और हास्य में क्या अंतर हो जाता है। तो इसका हम विस्तार से अध्ययन तो आगे कहीं करेंगे जब यदि अवसर मिला तो। व्यंग्य में एक तीखापन होता है और हास्य में एक हंसी मजाक का हल्का फुल्कापन होता है, जबकि व्यंग्य में गहराई होती है। ये अंतर मूलतः आ जाता है। तो हास्य प्रधान एकांकियां भी हमारे यहाँ लिखी गई, जो कुछ समस्याएं हमारे यहाँ थी उन समस्याओं को हंसी मजाक के तौर पर प्रकट जिन एकांकियों में किया गया वो एकांकियां हास्य प्रधान एकांकियां कहलाई गई। हल्के फुल्के तरीके से, हल्के फुल्के माहौल के साथ प्रकट किया गया वो एक हास्य एकांकियां कहलाई। फिर है एक और भेद एकांकियों का बचता है, वह समस्यामूलक एकांकियां। तो तात्कालिक समाज में या जिस किसी भी समय के विषय को लेकर के एकांकियां लिखी जाती है तो उस समय निश्चित रूप से समाज में समस्याएं तो आती ही रहती है, लेकिन कुछ समस्याएं विशेष होती है। उन समस्याओं को ध्यान में रखते हुए, उन समस्याओं पर विचार करते हुए जो एकांकियां लिखी जाती है वो एकांकियां समस्या प्रधान एकांकियां कहलाती है। तो ये आठ भेद हमारे सामने आए जो एकांकियों के भेद रहे और जो विषय के आधार पर थे। अब कुछ भेद जो हैं वो रचना पद्धति के आधार पर हम ले सकते हैं। तो एकांकी किस प्रकार से रचित की जा रही है, जैसे एकांकी के शुरू में मैंने कहा कि एकांकी में एक ही अंक होता है, लेकिन आप देखते हैं कि एकांकी कई हिस्सों में बंटी होती है, तो मैंने कहा ये अंक नहीं बल्कि क्या होते हैं, दृश्य होते हैं। तो वो दृश्य कितने हों उसके आधार पर भी एकांकी हो सकती है। फिर एकांकी को किस तरह से लिखा गया है, पात्रों के संवाद के माध्यम से है या प्रवक्ता उस एकांकी को आगे ले जाता है उस तरीके से है। फिर रंगमंच से कही जा सकती है, मंचित की जा सकती है, खाली रेडियो पे की जा सकती है। इस तरह से अलग अलग एकांकियाँ होती है।
तो ये बहुत से विषय हैं जिनके आधार पर रचना पद्धति जो है वो तय की जाती है और उस रचना पद्धति के आधार पर इसके भेद किए जाते हैं। तो पहला भेद आता है एक दृश्य एकांकी। ऐसी एकांकियों में दृश्य सिर्फ एक होता है कि पूरी एकांकी में कहीं भी दृश्य नहीं बदलता, उस एक दृश्य को लेते हुए ही पूरी एकांकी लिखी जाती है और आमतौर पर ऐसी एकांकियां ज़्यादा बड़ी नहीं होती है। दूसरी है अनेक दृश्य एकांकी। ऐसी एकांकियों में दृश्य एक नहीं बल्कि दो, तीन, चार, पाँच या सात, आठ तक भी हो सकते हैं। फिर तीसरी है भूमिका एवं उपसंहार युक्त एकांकी। कुछ एकांकियां ऐसी होती है जिनमें भूमिका भी पहले से लेखक जो है बताता है, फिर उपसंहार भी बताता है। हालांकि आजकल ऐसी एकांकियों का चलन लगभग समापन की ओर है। ये प्रारंभिक स्थितियां हुआ करती थी जब ऐसी एकांकियां लिखी जाती थी, अर्थात पहले भूमिका बांधी जाती थी, फिर वो एकांकी होती की जाती थी और उसके बाद उपसंहार के द्वारा एकांकी का समापन किया जाता था। फिर चौथे प्रकार की एकांकियां हैं प्रवक्ता युक्त एकांकी, अर्थात इन एकांकियों को आगे बढ़ाने में एक प्रवक्ता अलग से होता था या होता है। कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो नाटक में सीधे सीधे एकांकी में सीधे सीधे अभिव्यक्त नहीं की जा सकती, मंचित नहीं की जा सकती या पाठक या दर्शक के सामने नहीं लाई जा सकती। तो वो स्थितियां और नाटक को एक एकांकी को एक निश्चित समय के दायरे में बांधने के लिए कि ना एकांकी अधिक विस्तारित नहीं हो जाए, उसके लिए एक प्रवक्ता जो है वो उस एकांकी में रखा जाता है और सूत्रधार भी हम जिसको कह सकते हैं उसके माध्यम से एकांकी आगे बढ़ती जाती है और अपने उद्देश्य को प्राप्त करती है। फिर है पात्रों के आधार पर तो नाट एकांकियाँ एक पात्रीय भी एकांकियाँ होती है तो बहुपात्रीय एकांकियाँ भी होती है। तो एक पात्रीय एकांकी और बहुपात्रीय एकांकी, तो ये भेद भी एकांकियों का एक हो जाता है। फिर है रंगमंच से संबंधित एकांकियाँ और फिर उसके उपभेद हम कर सकते हैं। तो रंगमंच पर जो एकांकियाँ मंचित की जाती है वो फिर किस तरह से की जाती है वो भी हमें देखना होगा। जैसे रंग एकांकी, रेडियो एकांकी, कई तो रंगमंच पे खेली जा रही हैं, वो रंगी एकांकी होगी।
फिर एक खाली रेडियो पे बोल करके आवाज़ द्वारा प्रकट की जा रही है, वो रेडियो एकांकी हो गई जिसे हम रूपक के रूप में भी जानते हैं। फिर है टीवी एकांकी, तो टेलीविज़न एकांकी भी आजकल कहते हैं, जिसे आप सीरियल के रूप में भी देखते होंगे। और फिर है पाठ्य एकांकी जो पढ़ने के लिए लिखी जाती है। तो पाठ्य एकांकियाँ तो लगभग सारी ही होती है जब तक कि उनको मंचित नहीं किया जाए। तो पाठ्य एकांकी भी होती है, रंगमंच के आधार पर यदि हम अंतर करते हैं तो रंग एकांकी भी होती है, रेडियो एकांकी अर्थात रूपक भी होता है और टीवी एकांकी भी होती है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि एकांकियों के भेद किए जा सकते हैं और और भी बहुत से भेद हैं, वो आप लोग जब अपनी पाठ्य पुस्तक को देखेंगे तो उसमें आपको मिल जाते हैं और वो यदि छोटे मोटे भेद आपके सामने आते हैं तो उनको आप पढ़ें ज़रूर उस आपकी पाठ्य पुस्तक में, क्योंकि सारा यहाँ व्याख्यान में आपके सामने लाया जाना संभव नहीं होता, लेकिन जो महत्वपूर्ण हिस्सा है वो मैंने आपके सामने रख दिया है। इसी के साथ आज की हमारी ये जो वार्ता है वो यहीं समाप्त होती है। जय भारत, जय हिंद।